दोस्तों, आज हम adani wilmar को डिस्कस करेंगे, साथ में adani power को डिस्कस करेंगे और पूरे अदानी ग्रुप को ही डिस्कस करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो कि अदानी ग्रुप को लेकर कुछ लेटेस्ट बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, जिनको हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। मॉर्गन स्टैनली की तरफ से बहुत बड़ा बयान दिया गया है अदानी ग्रुप को लेकर, क्या है उनका नजरिया जानने की कोशिश करेंगे। दूसरी तरफ मार्केट एक्सपर्ट क्या कह रहे हैं अदानी ग्रुप को लेकर, क्या इसमें इन्वेस्ट किया जा सकता है, फिर इस समय अवॉइड करना चाहिए अदानी ग्रुप को। दूसरी तरफ एक काफ़ी अच्छी गुड न्यूज निकल के आ रही है म्यूचुअल फंड की तरफ से अदानी ग्रुप को लेकर। यहाँ पे देख सकते हो कि विपक्ष तो लगातार हमला कर रहा है अदानी ग्रुप के ऊपर, जेपीसी की मांग अलग से की जा रही है और साथ में ईडी से कहा जा रहा है कि आप इनके ऊपर रेड डालें अदानी ग्रुप के ऊपर, और यही जो है अदानी ग्रुप के लिए सबसे बड़ी मुसीबत है। लेकिन इसके बीच में अगर आप देखें तो कुछ स्टॉक के अंदर हमने आज तेज़ी देखी है और कुछ स्टॉक में गिरावट भी हुई है। अभी फ़िलहाल ये जो तेज़ी बनी है, क्या ये रियल तेज़ी है या फिर टेक्निकल बाउंस बैक है, जानने की कोशिश करेंगे। और क्या इस समय अदानी ग्रुप के शेयरों में थोड़ा बहुत निवेश किया जा सकता है या फिर इसमें से निकलने का मौका है, क्योंकि एक तरफ बाजार के सेंटीमेंट भी बिगड़ चुके हैं। पहले यूएस से शुरू हुई जो प्रॉब्लम थी वो अब यूरोपियन कंट्रीज में पहुंचने लगी है। आपने देखा होगा यूएस की दो बैंक डूबी, सिलिकॉन वैली और फिर सिग्नेचर बैंक, और उसके बाद अगर आप देखें तो रिपब्लिक फर्स्ट बैंक के भी डूबने की यहाँ पे अफवाहें निकलने लगी। और दूसरी तरफ देखें तो स्विट्ज़रलैंड की बैंक क्रेडिट सुइस के डूबने की बातें चलने लगी और वहाँ पे भी ज़बरदस्त गिरावट हुई। इन सब ने एक तरह से बाजार का सेंटीमेंट बिगाड़ा है। लेकिन उसके बावजूद भी adani wilmar और adani power में भी थोड़ी थोड़ी गिरावट तो जरूर देखी हमने, लेकिन क्या बाउंस बैक की संभावना बनी है, क्या फिर से यहाँ पे अपर सर्किट लगेगा, इन सारी बातों को समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले adani wilmar लिमिटेड की बात करें तो आज स्टॉक की क्लोजिंग 422 पर रही, जहां पे हमें 1.08% की गिरावट देखने को मिली। तो यहाँ पे देख सकते हो कि इंट्राडे में ये स्टॉक ग्रीन भी हुआ था, क्योंकि कल की क्लोजिंग 426 की थी, इंट्राडे में 431 हुआ, लेकिन उसके बाद में दबाव के साथ में क्लोजिंग हुई। लेकिन अच्छी बात है कि यहाँ पे लोअर सर्किट नहीं लगा, मतलब स्टॉक में इस समय खरीदारी की भी संभावना थोड़ी बन रही है। अब adani power की बात करिए, दूसरा स्टॉक है जहाँ पे लोअर या अपर सर्किट नहीं लगा, 198 पर क्लोजिंग रही 1.73% की गिरावट के साथ। इंट्राडे में यह भी स्टॉक ग्रीन हुआ था। तो कुल मिला के देख सकते हो कि इस समय थोड़े से स्टॉक सेटल होते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि लगातार लोअर और अपर सर्किट लग रहे थे। अब यहाँ पे देख सकते हो कि जो मार्केट एक्सपर्ट है उनका कहना है कि जो इस समय बाजार में वीकनेस है, जो सबसे बड़ी यूएस की जो प्रॉब्लम बैंकों की और फिर स्विट्जरलैंड की बैंक की जो प्रॉब्लम निकल कर आई, उसकी वजह से अदानी ग्रुप के शेयरों पे ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि ऑलरेडी इनके अंदर वो काफ़ी ज़्यादा करेक्शन भी हो चुका है। जो मार्केट एक्सपर्ट है उनका कहना है कि भले ही देख सकते हो कि बाजार में काफ़ी बड़ी गिरावट हुई है कल भी, उसके बावजूद भी अगर आप देखें तो यहाँ पे अदानी ग्रुप के शेयरों में पॉजिटिव क्लोजिंग हुई है। इशारा है कि बाजार के साथ में अभी फिलहाल अदानी ग्रुप के शेयर नहीं चले, क्योंकि ऑलरेडी वहाँ पे काफ़ी गिरावट भी हुई है और कुछ स्टॉक है जिनमें हमने देखा है कि काफ़ी अच्छी तेज़ी भी बनी है।
जब सबसे बड़ी बात यह है कि जो बाजार की सिनेरियो अभी इस समय है वो ये है कि सिर्फ वेट एंड वॉच किया जा सकता है, लेकिन अदानी ग्रुप के शेयरों में जिसमें काफ़ी गिरावट हुई है, क्या कुछ संभावना बन रही है? तो यहाँ पे देख सकते हो कि एच डी एफ सी सिक्योरिटीज़ के नागराज शेट्टी का कहना है, यहाँ पे देख सकते हो कि पिछले काफ़ी समय से, यानी आप देख सकते हो जो जनवरी में रिपोर्ट निकल कर आई हिंडनबर्ग की, उसके बाद में जो गिरावट हुई, उसके बाद में जो एक बाउंस बैक है वो काफ़ी अच्छा है, मतलब एक डिसेंट बाउंस बैक देखने को मिला है। और इस वजह से देखें तो इस समय जो वीकनेस थी इस इंडेक्स के अंदर, जो इनके शेयर्स है उसके अंदर, वो थोड़ी सी कम होती हुई दिखाई दे रही है, यानी इस समय निगेटिव साइज थोड़ी सी कम है। और इसका जो चार्ट पे अभी देखें तो पॉजिटिव पैटर्न दिखाई दे रहा है, यानी आने वाले समय में कुछ और तेज़ी देखने को मिल सकती है, यानी 15% का अपसाइड और देखने को मिल सकता है एक या दो महीनों के अंदर, ये नागराज शेट्टी का कहना है। यानी कुल मिला के देख सकते हो कि H D F C securities के नागराज शेट्टी इस समय बुलिश है अदानी ग्रुप को लेकर। इसके बीच में एक अच्छी गुड न्यूज निकल कर आई है अदानी ग्रुप के लिए। और जैसे कि आपने देखा होगा कि काफ़ी म्यूचुअल फंड ने ज़बरदस्त अपने शेयर बेचे थे फरवरी में, लेकिन अब जो नए आंकड़े निकल कर आए, म्यूचुअल फंड ने यहाँ पे अच्छी खासी खरीदारी की है अदानी ग्रुप के पास शेयरों में। तो यहाँ पे देख सकते हो कि म्यूचुअल फंडों ने ACC limited, Adani green energy, Adani power, Adani transmission और adani wilmar के शेयरों में कम कीमत होने के बाद उसमें अच्छी खासी खरीदारी भी की है। आप देख सकते हो जब बाजार गिरने लगा था तब म्यूचुअल फंड बहुत तेज़ी से अपने शेयर बेच रहे थे, लेकिन जैसे ही स्टॉक नीचे गए फिर वहाँ से देखें तो बड़े जो निवेशक थे और जो म्यूचुअल फंड थे उनका भरोसा लौटा और उन्होंने फिर निचले लेवल से अच्छी खरीदारी, खरीदारी भी की है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो पांच कंपनियां हैं जिसमें एसीसी लिमिटेड शामिल है, अदानी ग्रीन है, adani power, adani transmission और adani wilmar, इनमें म्यूचुअल फंड और जिसमें पैसिफिक फंड भी शामिल है, उन्होंने काफ़ी अच्छी खरीदारी की इस महीने, करीब thirty thousand seven hundred forty four share खरीदे हैं। और आप ये देख ही सकते हो कि इसकी वजह से बाजार में तेज़ी भी देखने को मिली थी। तो कुल मिला के देख सकते हो निचले लेवल से म्यूचुअल फंड ने अच्छी खासी खरीदारी की है अदानी के शेयरों में। अब यहाँ पे अदानी ग्रुप को लेकर जेपी मॉर्गन की तरफ से एक बड़ा बयान निकल कर आया है। जेपी मॉर्गन के यहाँ पे देखें तो जो चीफ एशियन इमर्जिंग मार्केट के जो एक्सपर्ट्स हैं एड्रिन मोवेट, उनका कहना है कि फिलहाल हम अपने इन्वेस्टर को सलाह नहीं दे रहे कि अदानी ग्रुप के शेयरों में अपनी होल्डिंग बढ़ाएं, यानी फिलहाल अपने पोर्टफोलियो में हम अदानी ग्रुप के शेयरों को निवेश करने से उन्हें बचने की सलाह दे रहे हैं, क्योंकि इस समय अदानी ग्रुप की जो सिचुएशन है वो काफ़ी क्रिटिकल है और यहाँ पे बहुत ज़्यादा पैनिक अभी बाकी है, क्योंकि एक तरह से जो बाउंस बैक तो आया वो टेक्निकल बाउंस बैक है, उसके बाद अभी आगे पता नहीं चल रहा है कि क्या होगा, जिस तरह से स्टॉक में वॉलेटिलिटी दिखाई दे रही है और अभी बहुत सारी जो मामला है जांच के दायरे में, तो ऐसे में रिस्क बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहा है। और इसीलिए जो हमारे इन्वेस्टर हैं उनसे हम ये राय देते हैं उनको कि फ़िलहाल इन स्टॉक से दूर रहें। तो कुल मिला के यहाँ पे देख सकते हो कि जेपी मॉर्गन की तरफ से यहाँ पे इन स्टॉक को अवॉइड करने की सलाह दी जा रही है।
दूसरी तरफ देखें तो सुनील दमनिया मार्केट मोजो के चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर है, उनका कहना है कि इस समय जो तेज़ी बनी है वो सिर्फ एक टेक्निकल बाउंस बैक दिखाई दे रहा है और इस समय इन स्टॉक के अंदर वो स्टेबिलिटी दिखाई नहीं दे रही है कि जिसके दम पे कह सके कि इसमें निवेश किया जा सकता है और इसीलिए इस समय स्टॉक में निवेश करने की बजाय हमें साइड में बैठना पसंद करना चाहिए। अदानी ग्रुप के शेयर में इस समय बिल्कुल भी निवेश के बारे में ना सोचे, क्योंकि न्यूज़ फ्लो जो चल रहा है उसके हिसाब से इस समय स्टॉक रिएक्ट कर रहे हैं और जैसे कुछ बड़ी निगेटिव आएगी तो फिर बड़ी गिरावट भी हो सकती है और इसीलिए जो भी इन्वेस्टर है उनसे इस समय राय है कि वो अपनी इस समय निवेश न करें। तो कुल मिला के काफ़ी बड़े जो इन्वेस्टर वो लगातार अदानी ग्रुप से थोड़े से दूर रहने की सलाह दे रहे हैं। दूसरी तरफ देखें तो विपक्ष लगातार हमलावर बना हुआ है और आज भी अगर आप देखें तो उन्होंने एक ह्यूमन चैन बनाई है अदानी ग्रुप के खिलाफ, ताकि अदानी ग्रुप की जांच हो, जेपीसी का गठन हो और साथ में ईडी कार्रवाई करे। ये उनका कहना है। ईडी के लिए कल उन्होंने लॉन्ग मार्च भी किया था, ईडी से उन्होंने लेटर भी दिया कि आप कार्रवाई करें अदानी ग्रुप के ऊपर। उन्होंने बहुत सारे यहाँ पे शेयर की प्राइजों में हेर फेर किया और मनी लॉन्ड्रिंग के इल्ज़ाम भी लगाए। तो वो सारी की सारी जो है जांच ईडी से करनी चाहिए ईडी को यहाँ पे। और इस तरह से जो लगातार ये प्रेशर बनाया जा रहा है अदानी ग्रुप के ऊपर और कुल मिला के देख सकते हो कि इसके मामले की जाँच के लिए ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट ने कमेटी का गठन किया हुआ है, उसकी जांच आएगी। सेबी ने फिलहाल देखे तो इसमें किसी प्रकार के कोई शेयर की हेरफेर की संभावना से फिलहाल तो इनकार किया, लेकिन अब उनकी जो फाइनल रिपोर्ट आएगी उसमें ही पता चलेगा। तो कुल मिला के इस समय थोड़ा सा सब्र करना चाहिए, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है। विपक्ष अपने मुद्दे उठा रहा है और इसी वजह से देखें तो इस समय लोगों को भी थोड़ा सा डर तो हो रहा है। इसके बीच में अगर आप देखें तो एक बड़ा सवाल उठा के देखते हैं, एलिगेशन लगाया गया था कि अंबुजा सीमेंट और एसीसी सीमेंट अदानी ग्रुप की नहीं है, बल्कि ये उनके भाई विनोद अदानी की कंपनी है। तो फिर अदानी ग्रुप ने क्यों एक्सचेंज को जानकारी दी कि हमने दो कंपनियों का अधिग्रहण किया है, लेकिन इसका क्लेरिफिकेशन आ चुका है। यहाँ पे अदानी ग्रुप की तरफ से कहा गया है कि एसीसी सीमेंट और अंबुजा सीमेंट का जो अधिग्रहण है वो यहाँ पे विनोद अदानी के द्वारा जो कंट्रोल की जा रही कंपनी है Advent trade and investment company, उसके द्वारा किया गया है और ये अदानी ग्रुप का ही हिस्सा है, यानी वो हमसे अलग नहीं है। तो कुल मिला के यहाँ पे क्लेरिफिकेशन दिया गया है कि जिस कंपनी ने इसका अधिग्रहण किया वो हमारी कंपनी का ही हिस्सा है और इसीलिए ये कंपनी अभी हमारी है, ये इन्होंने कर दिया। क्योंकि पिछले दो तीन दिन से ये सवाल चल रहा था कि काफ़ी लोग कह रहे थे कि दो कंपनी अदानी ग्रुप की नहीं है, लेकिन यहाँ पे ये बात आ चुकी है। अब जैसे कि मामला पूरा सुप्रीम कोर्ट में है, सुप्रीम कोर्ट ने जांच जल्दी करने की यहाँ पे बातें कही है, तो जल्दी ही इसके लिए कमेटी भी बना दी गई है और सेबी भी जांच करिए। जल्दी ही दूध का दूध और दूध का पानी का पानी हो जाएगा। थोड़ा सा हमें वेट जरूर करना चाहिए, लेकिन इस समय मैंने आपको लगातार बोला है सिर्फ वेट एंड वॉच करें, नई खरीदारी बिल्कुल ना करें, क्योंकि भले ही एक अच्छा बाउंस का बैंक देखने को हमें मिला, लेकिन आगे क्या संभावना बनेगी कुछ नहीं कह सकते। इसीलिए थोड़ा सा धैर्य के साथ बने रहना है। हो सकता है कि आने वाले समय सब कुछ ठीक होता हुआ दिखाई दे, लेकिन फ्रेंड कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.